Hi guys, welcome back to the Optin Influencers. तो अभी कुछ टाइम पहले हमारे यहाँ पर bitcoin की इस etf की अप्रूवल की न्यूज़ आई थी, जिसमें ये बोला गया था कि etf के जो आई शेयर्स का जो स्पॉट etf है वो अप्रूव हो गया है। हालांकि बाद में कॉइन टेलीग्राफ ने अपने उस ट्वीट को डिलीट कर दिया और ये बताया गया कि वो जो ट्वीट था वो किसी इंटरनल इंक्वायरी बैठी है उस पर और उसमें किसी तरह की यहाँ पर कोई साजिश या फिर कोई हैक किया गया या फिर कुछ भी हुआ होगा तो उनके कोई इंटर्न से गलती हुई, कुछ ना कुछ अंदर की बात हुई जिस पे वो इन्वेस्टिगेशन चला रहे हैं, तो वो हुआ है। लेकिन हालांकि क्या हुआ, क्या इसका मतलब क्या है, आप देखो इस तरह से, आप इस तरह से देखो कि हम लोगों को यहाँ पर चार्ट में चीज़ें दिखती हैं। आज एक और चीज़ यहाँ पर साबित हमने आपको एक और one of the more proof मैंने आपको दिया कि चार्ट पे चीज़ें प्रेडिक्टेबल हो जाती हैं अगर आपकी कोई न्यूज़ भी हो या फिर कुछ भी हो, अनलेस एंड अनटिल वो एक ब्लैक स्वान इवेंट हो, ठीक है, जिसकी प्रोबेबिलिटी बहुत ही मुश्किल हो जाती है प्रिडिक्ट करना। तो अभी हमने क्या किया था, मैंने आपको एक लॉन्ग ट्रेड दिया था bitcoin में, छब्बीस पाँच सौ चालीस चल रहा था प्राइस, पाँच सौ बीस चल रहा था। उस दौरान मैंने आपको छब्बीस छः सौ के अराउंड मैंने ये आपको ट्रेड दिया था लॉन्ग का, और ये Twitter पे फ्री ऑफ कॉस्ट अक्टूबर बारह को पड़ा था। इसका प्रूफ आप जाके मेरे Twitter पे देख सकते हो। इस ट्रेड को मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था और इस ट्रेड की मैंने लाइव अपडेट आप लोगों के साथ यहाँ पर दी है कि आज सुबह जब आप उठे थे तो सत्ताईस आठ सौ इक्कीस चल रहा था और अभी कुछ देर पहले bitcoin यहाँ पर अट्ठाईस दो सौ चल रहा था और ये उनतीस हज़ार सात सौ, उनतीस आठ सौ, तीस हज़ार भी टच करके आया था नीचे। तो अभी हम अपडेट बात कर लेते हैं। देखिए etf की जो न्यूज़ आई है, क्या वैसा इवेंट पहले हो चुका है, तो उसको लेकर मैं पहले बात करना चाहूँगा। ये मैंने चार्ट में एक इवेंट ढूंढा है और मैं जानना चाह रहा था कि ऐसा कैसे होता है। तो बेसिकली आप देखो यहाँ पर एक शॉर्ट स्क्वीज आई थी अराउंड छब्बीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस या फिर आप कह लो पच्चीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस, इस एरिया के अराउंड आई थी। और ये आप देख रहे हो ग्रीन कलर की एक विक बन रही है बहुत बड़ी सी, और इस विक को हम स्टडी करते हैं तभी हमको चीज़ें पता चलती हैं कि ऐसा क्या पहले हो चुका है। तो ये जो आपको विक दिख रही है, ये विक ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सत्ताईस परसेंट bitcoin को पंप करा गई थी और ये विक स्टार्ट हुई थी अड़तीस हज़ार दो सौ बीस से और ये गई थी हमें लेके फोर्टी एट थाउजेंड डॉलर्स तक का, ठीक है। लेकिन उसके बाद चार घंटे के अंदर ही अंदर ये सब चीज़ें हुई थी और मार्केट नीचे आ गई थी। लेकिन क्या इसका मतलब है, पहले तो जहाँ से मार्केट ने पंप होना स्टार्ट किया था उसको एक ये लोकल बेस बना लेता है मार्केट, ठीक है। उस बेस को ये रिटेस्ट करने आया था या फिर उसके अराउंड ही अराउंड घूमता है। लेकिन अच्छी खबर ये है कि जहाँ पर भी ये वॉल्यूम गैप जो है क्रिएट हुआ था वो फिल होने के लिए मार्केट लेके जाती है ऊपर। देखो कैसे पता चला हमें, यहाँ पर, यहाँ से अगर आप देखोगे तो ये जो पूरी विक है ना यहाँ तक आने तक फिल हुई थी। देखो उसके कुछ ही दिनों के अंदर ये कितने दिन लगे, छब्बीस जुलाई, और ये यहाँ पर कब तक हो गया, अगस्त में, यानी कम से कम हमारे यहाँ पर बीस से तीस दिन यहाँ पर लगते हैं और वो विक तुरंत, तो वो विक तुरंत तो नहीं लेकिन आने वाले दिनों के अंदर हमें फिल होती हुई दिखती है। उसके बाद मार्केट हालांकि उससे ऊपर भी गई थी और उसके बाद वापस से नीचे आई थी, ठीक है।
जो भी हुआ हो, लेकिन हमें ये पता चला कि विक क्रिएट होती है तो उसमें कई ऑर्डर फंस जाते हैं और इस चक्कर में लिक्विडिटी अच्छी खासी मिलती है। तो आपके लिए एज अ ट्रेडर क्या बनता है स्टैंड लेना? आपके लिए स्टैंड लेना ये बनता है जहाँ से ऐसा कुछ स्ट्रक्चर स्टार्ट हो, आपको उसके बेस को पकड़ना है और वहाँ पर लॉन्ग बनाने की कोशिश करनी है। मेरी स्ट्रेटजी सिंपल है और यहीं पर रहेगी। अगर हम आगे आते हैं, खूब आगे आते हैं और यहाँ पर इस लेवल को देख ही लेते हैं, एकदम आगे आते हैं। अड़तीस हज़ार ने देखो यहाँ पर होल्ड भी किया था, इस जगह पर भी होल्ड किया था। तो आप यहाँ आ जाओ, यहाँ आ जाओ और आगे आ जाओ, ठीक है। और फिर हम थोड़ा सा और आगे आएंगे, let me सी, ये रहा हमारा करंट का सिनेरियो क्या चल रहा है। ये तो दिसंबर है, ये वाला हो गया I guess मई, ये तो ये हमारी आज की वीक है। आप देखो आज क्या हुआ था, आज मार्केट चली गई थी तीस हज़ार छः सौ तक और आज की जो वीक है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग थी और कुछ ना कुछ सिमिलर पैटर्न उसी तरह का इसमें देखने को मिलता है हमें, ठीक है। मैं कंपैरिजन ये नहीं कर रहा कि हिस्ट्री दिखा दी और एक रैंडम चार्ट दिखा दी, आप कह रहे हो कि भाई मार्केट उतना जाएगी। मैं आपको वो बता रहा हूँ जो आप सीख सकते हो ऐसे माहौल में। तो आपको ये पता है कि जो बेस विक का है अब इसमें लिक्विडेशन हुआ है, मेरे ख्याल से billions of dollar, millions of dollar का यहाँ पर लिक्विडेशन हुआ होगा। वो सब तो खाली हो गए जो लॉन्ग लेने बैठे थे यहाँ पर bitcoin में, ठीक है। अब मार्केट के पास कोई रास्ता नहीं, अब मार्केट आराम से भाग सकती है। तो जो बेस था जहाँ से, जहाँ से ये पंप स्टार्ट हुआ था, जनरली आप कोशिश करोगे वहाँ पर एक लॉन्ग बनाने की। तो ये वाला एरिया जो आपको दिख रहा है जहाँ पर ये रेजिस्टेंस भी था, तो अगर मार्केट इसके ऊपर सस्टेन करे, मेरा क्या थ्योरी रहेगी, केस क्या बनेगा, केस ये बनेगा मार्केट इसके ऊपर सस्टेन करती है तो मेरे ख्याल से आने वाले दिनों में आपको यहाँ कहीं से इस तरह का प्राइस स्ट्रक्चर दिखेगा जहाँ पर मार्केट इस एरिया को दोबारा से रिटेस्ट कर सकती है। तो ये मेरी थ्योरी है, आप लोग की क्या थ्योरी है आप बताना नीचे कमेंट में, ठीक है। और अगर आप लोग को लगता है कि ये एक फालतू बकवास जो मैंने की है इस वीडियो में, तो वो भी नीचे कमेंट बताना। अगर आप लोग को इस पर बिल्कुल बिलीव नहीं है तो वो भी चीज़ भी शेयर करना। तो अभी के लिए तो हमारे पास न्यूज़ इतनी है, मैं तो बहुत खुश हुआ था जब ये आई थी, लेकिन हालांकि कुछ ही दिनों तक कुछ ही समय तक मेरी खुशी थी, उसके बाद आ, मार्केट ने हमको एक बहुत बड़ा धोखा दे दिया था, ठीक है। और वहाँ पर पता चला कि ऐसा कुछ भी नहीं है। लेकिन मेरे ख्याल से आप एक चीज़ देखो, इसमें एक चीज़ देखो, यहाँ पर एडी भाई ने ट्वीट भी किया था, मैं आपको दिखाता हूँ क्या था वो ट्वीट। ये था, fake bitcoin spot ETF news से bitcoin इतना पंप हो गया, रियल bitcoin etf news से क्या होगा। आप खुद सोचो, ये बड़ी बात है कि भाई आ, सिर्फ FAKE NEWS थी और भी कुछ था भी नहीं, और आने वाले टाइम में 15-20 मिनट के अंदर ये पता चल गया था कि ये फेक है, 9 से 10% का मूव आ गया था, ठीक है, bitcoin में। तो सोचो अगर etf की न्यूज़ आ गई तो मार्केट आपको मौका ही नहीं देगी बैक भरने का। और ये एक इशारा है मार्केट की तरफ से, मार्केट आपको ये आइडिया दिला रही है, आप गॉड कह लो, आप नेचर कह लो, ये उसकी तरफ से इशारा है कि भाई जब आएगा ना तो आपके हाथ में कुछ नहीं रहेगा।
सोचो उन लोगों का क्या जिनको ये दिख रहा था उठता हुआ तीस हज़ार छः सौ, वो तो एंट्री बना ही नहीं पा रहे हैं, उन्हें लगे कब रिटेस्ट हो, कब रिटेस्ट हो, हम ले, कब ये गिरे, नहीं। तो इसीलिए मैं आपको एक और चीज़ बता रहा हूँ कि late comers are always never appreciated, ठीक है, उनका यहाँ पर अप्रिशिएशन नहीं होगा, फाइनेंशियल मार्केट में तो बिल्कुल नहीं होगा जो देर सवेर आते हैं। तो इसीलिए अपनी एंट्रीज जो बनानी है वो राइट टाइम पे बनाओ, डंप मार्केट में बनाओ और करेक्शंस में बनाओ, ठीक। कभी भी उठने के बाद चीज़ों को मत देखने आया करो यार, तब जब चीज़ें गिरी हों, जब उनकी बात ना हो रही तब आया करो, ठीक है। यही एक राज है, यही एक रूल है जो मैंने फॉलो किया है, उसी रूल के चलते मैं आप लोगों को एकदम अपोजिट ट्रेड दिलाता हूँ। जब हर कोई बीरिश हो रहा है तो मैं आपको लॉन्ग की ट्रेड दिलाता हूँ, जब हर कोई बुलिश हो रहा होता है तो आपको शॉर्ट की ट्रेड दिलाता हूँ। तो इस तरह से ही मेरी साइकोलॉजी वर्क करती है, इस तरह से ही चीज़ें वर्क करती हैं। आप देखोगे ये एरिया भी बहुत अच्छा एरिया है इकतीस हज़ार का, जिसको हमने ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट तीस चार सौ तो हमने यहाँ पर कर लिया फुलफिल, ठीक है। अभी लिक्विडिटी हंट हो गई है, मार्केट अगर आज की कैंडल में इसके नीचे क्लोज होती तो हम बीरिश हो जाएंगे और दोबारा से यहाँ आ सकते हैं पच्चीस सात सौ, पच्चीस आठ सौ। लेकिन अगर हम इसके ऊपर क्लोज करते हैं तो आप समझ जाओ वो केस जो हमारा वर्क कर रहा था वो इसी तरीके से वर्क करेगा, हमारी लिक्विडिटी यहाँ पर फिल होने के लिए आ सकती है। So that's it for my side. आप लोग को अच्छी लगती मेरी एनालिसिस तो प्लीज़ वीडियो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। I will see you guys in the next video, till then bye bye.